हे गाइस, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे YouTube channel online with Piyush में। सो गाइस, आज के वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं
How to get admission H C P G college Varanasi. जी हाँ गाइस, harish chandra pg college में दो इसमें एडमिशन कैसे ले, पूरे प्रोसेस के बारे में आपको बताया जाएगा इस वीडियो में। बट उसके लिए गाइस आपको सबसे पहले उस वीडियो को अंत तक देखना होगा और ध्यान से सुनना होगा। सेवन स्टेप्स में आपके एडमिशन कंप्लीट होते हैं, क्या-क्या चीज़ें होंगी आपके एडमिशन लेने के लिए, ये सारी जानकारी दोस्तों पूरे वीडियो में प्रोवाइड करने वाले हैं। सो गाइस इसलिए वीडियो पे लास्ट तक ज़रूर बने रहिएगा, जिससे कि आप लोगों से कोई भी डिटेल मिस ना हो सके।
पर दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो, वीडियो को पहली बार देख रहे हो तो चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को हिट कर लें, जिससे कि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे। तो चलिए गाइस अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Hello friends, welcome to my official YouTube channel online with Piyush. My name is Piyush Gupta.
यहाँ पे गाइस हमारा नोटिफिकेशन पेज ओपन हो चुका है, जिसमें आप देख सकते हैं harish Chandra post graduate college Varanasi के admission process के बारे में। सेवन स्टेप्स में आपके यहाँ पे एडमिशन कंप्लीट होते हैं। तो चलिए फटाफट सारे नोटिफिकेशन को रीड आउट कर लेते हैं कि कैसे आपके यहाँ पे एडमिशन होते हैं। सबसे पहले गाइस आपको यहाँ पे फर्स्ट स्टेप में आपको एंट्रेंस फॉर्म को फिल करना होता है। जी हाँ गाइस, अप्रैल के लास्ट मंथ में आपके यहाँ पे एंट्रेंस फॉर्म आते हैं। एंट्रेंस फॉर्म को आपको फिल करना होता है और एंट्रेंस फॉर्म जब भी आएगा उसका वीडियो मैं आपको बता दूंगा कि कैसे आपको एंट्रेंस फॉर्म को फिल करना होता है। वीडियो के थ्रू आपको हमारे चैनल पे आपको फॉर्म का ट्यूटोरियल मिल जाएगा। एंड गाइस सेकंड टाइम टर्म में आता है आपका एंट्रेंस फॉर्म फिल करने के बाद आपका एडमिट कार्ड आता है, जो कि आपका जुलाई मंथ में आता है। एंड then guys आपका एंट्रेंस एग्ज़ाम होगा, जो कि एंट्रेंस एग्ज़ाम आपका जुलाई के लास्ट में या अगस्त के फर्स्ट वीक में आपके एंट्रेंस एग्ज़ाम होते हैं। पिछले जितने भी साल के थे हो रहे थे गाइस एंट्रेंस एग्ज़ाम, वो सब अभी अगस्त में होते थे। अब नेक्स्ट ईयर क्या होगा, क्योंकि एन ई पी 2020 के तहत काफ़ी सारे रूल चेंज हुए हैं। उसके बाद गाइस आपके यहाँ पे एंट्रेंस रिजल्ट आते हैं। जी हाँ गाइस, एंट्रेंस एग्जाम करने के बाद आपके एंट्रेंस रिजल्ट आते हैं। अगर आप रिजल्ट को क्लियर कर लेते हैं तो आपका कट ऑफ लिस्ट में नाम आता है। कट ऑफ लिस्ट में आपका नाम आने के बाद गाइस आपका काउंसलिंग डेट आता है। काउंसलिंग का एक फिक्स डेट रखा जाता है, जिसमें आप लोगों को काउंसलिंग देने के लिए जाना होता है। सारे डॉक्यूमेंट्स लेके जाने होते हैं। क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे इसके लिए भी वीडियोस आ जाएंगे। एंड गाइस आपके एडमिट कार्ड कैसे डाउनलोड होंगे वेबसाइट के थ्रू, ये भी आपको बता दिया जाएगा वीडियो के थ्रू। तो उसके बाद गाइस आपका काउंसलिंग डेट होने के बाद आपको एक एडमिशन फॉर्म कॉलेज से खरीद के फिल करने होते हैं। फिल, फिल करने के बाद गाइस आपको काउंटर पे जमा, जमा करने होते हैं फीस के साथ। देन आपका फाइनल एडमिशन कंप्लीट होता है। तो आपको सेवन स्टेप्स में आपके ये सारे प्रोसेस होते हैं। फर्स्ट में आपको एंट्रेंस फॉर्म फिल करना होता है, उसके बाद आपको एडमिट कार्ड डाउनलोड करना होता है। इसके लिए भी मैं आपको वीडियोस बना के बता दूंगा कि कैसे आपके एडमिट कार्ड डाउनलोड होंगे।
फिर आपके एंट्रेंस एग्ज़ाम होंगे गाइस, जो कि ऑफलाइन होते हैं, और एंट्रेंस एग्ज़ाम होने के बाद आपके एंट्रेंस रिजल्ट भी आएंगे। एंट्रेंस एग्ज़ाम के क्या-क्या सिलेबस होंगे यू जी पी जी के लिए, उसके लिए भी जल्दी वीडियोस अपलोड किए जाएंगे एंट्रेंस फॉर्म फिल होने के बाद। उसके बाद गाइस आपके एंट्रेंस रिजल्ट आते हैं, रिजल्ट में क्वालिफाइड करने के बाद आपके कट ऑफ लिस्ट आते हैं, देन आपका काउंसलिंग डेट आता है, काउंसलिंग देने के बाद आपके फीस पे करने के बाद आपके फाइनल एडमिशन होते हैं। तो ये सेवन प्रोसेस में आपके एडमिशन कंप्लीट होते हैं। तो ऐसे ही नोटिफिकेशन को जारी रखने के लिए और भी harish chandra post graduate college से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमारे चैनल को जरूर Subscribe कर लीजिएगा।
तो ये था गाइस आज का हमारा इन्फॉर्मेशन वीडियो। आई होप दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, और अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। एंड गाइस आप लोगों को मेरे टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लेना चाहिए, जिससे कि आप लोगों को वहां पे रेगुलर बेसिस पे पीडीएफ मिलती रहे आपके कॉलेज के इन्फॉर्मेशन के लिए। एंड इंस्टाग्राम को भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, जिससे आपसे मेरी बातचीत रेगुलर बेसिस पे होती रहे कोई भी इन्फॉर्मेशन के लिए। सो, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then guys, bye bye.